इन दौर में रहकर PSC की तैयारी कर रही गूना निवासी युवती के माता पिता से फरजी क्राइम ब्रांच अधिकारी बन कर 30,000 रुपे की ठगी का मामला सामने आया है मामले के अनुसार भगसी कालोनी निवासी नरहरी भारगव को एक अग्यात व्यक्ती ने फोन पर धमकाते हुए कहा कि क्राइम ब्रांच ने उनकी बेटी को एक युवक के साथ पकल लिया है यदि वो मामले को रफा रफा करना चाहते हैं तो तुरन 30,000 रुपे ऑनलाइन भेज दे फोन करने वाले व्यक्ती ने अपनी बात को सही साबित करने के लिए नरहरी भारगव के मुबाइल पर एक फ़र्जी फोटो भी भेजा जिसमें कुछ पुलिस अधिकारी मीडिया के सामने किसी केस का खुलासा करते हुए नजर आ रहे थे इतना ही नहीं फोन करने वाले व्यक्ती ने नरहरी भारगव से किसी युवती की बात भी कराई इन सभी परस्तितियों को देख कर डर कर भारगव बेहट डर गये और उन्होंने ततकाल आरोपी के द्वारा दिये गए नमबर पर गूगल पे करके 30,000 रुपे भेज दिये खागी का खुलासा तब हुआ जब नरहरी भारगों की बेटी ने अपनी मा को फोन किया, बेटी ने बताया कि वह अपने होस्टल में है और पूरी तरह से सुरक्षित है